हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज हम आपके देखने वाले हैं जो आपका SSC MTS का एग्जाम हुआ था 4/9/2023 को, इसमें आपके 25 जीके जीएस के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो सभी प्रश्नों को हम अच्छे से इस वीडियो में देखने वाले हैं। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहां से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ आप बिल्कुल फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा समय नुकसान ना करते हुए सीधे हम अपने क्वेश्चन आंसर पर चलते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प प्रतिध्वनि उत्पन्न करता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जब ध्वनि परावर्तित होती है तो प्रतिध्वनि उत्पन्न करता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि गेटा सोरा ने arena junior international badminton championship जीता है, इनका संबंध किस राज्य से है? तो इनका संबंध आपके अरुणाचल प्रदेश राज्य से है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि कालिदास सम्मान किस राज्य सरकार के द्वारा प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश राज्य के द्वारा प्रदान किया जाता है। और किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो ये आपका कला के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। और कालिदास को भारत का शेक्सपियर भी कहा जाता है। और देखिए कालिदास की कुछ रचनाएं हैं, जैसे आपका कुमार संभवम हो गया, अभिज्ञान शकुंतलम हो गया, मेघदूत हो गया, ये तीनों रचनाएं आपका कालिदास का है। तो इन तीनों रचनाओं को आप अच्छे से याद रखिएगा। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा की विशेषता नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा नश्वरता आपका मुद्रा की विशेषता नहीं है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 37वें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी करेगा? तो गोवा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि बाल विवाह निषेध अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष पारित किया गया था? तो 1929 ईस्वी में पारित किया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि born again on the mountain a story of losing everything and finding it back किसकी आत्मकथा है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा अरुणिमा सिन्हा का है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को निम्नलिखित में से किन दो क्रांतिकारियों ने केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा भगत सिंह और आपके बटुकेश्वर दत्त के द्वारा फेंका गया था। तो ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि राज्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत में सूक्ष्म वित्त संस्था मुख्य रूप से जनसंख्या के किस वर्ग को लक्षित करता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कम आय वाले व्यक्ति और छोटे व्यवसाय को लक्षित किया जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि आईसीसी 2023 ओडीआई क्रिकेट विश्व कप में कितने देश ने भाग लिया था? तो देखिए इसके करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा 10 देशों ने भाग लिया था। और आईसीसी 2023 ओडीआई का विजेता टीम कौन था? तो विजेता टीम आपका ऑस्ट्रेलिया था। और उपविजेता की बात करेगा तो उपविजेता आपका इंडिया हो जाएगा। और 2023 का वर्ल्ड कप का मेजबानी किस देश ने किया था? तो मेजबानी आपके भारत के द्वारा किया गया था। अगर आपसे पूछा जाए कि 2023 का विश्व कप जो हुआ था इसका फाइनल मैच कहाँ खेला गया था, तो फाइनल मैच आपके वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला गया था। और इसका विजेता आपका ऑस्ट्रेलिया था, उपविजेता आपका इंडिया था और मेजबानी आपके भारत के द्वारा किया गया था। और इसमें आपके टोटल 10 देशों ने भाग लिया था। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि पूर्वी भारत में फैले कई आदिवासी समुदाय में साल के पेड़ का बहुत महत्व है। उदाहरण के लिए त्यौहार झारखंड में पेड़ के समान में मनाया जाता है। तो झारखंड में पेड़ के समान में आपका सरहुल त्यौहार मनाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि विंग्स ऑफ फायर किसकी आत्मकथा है? तो ए पी जे अब्दुल कलाम की आत्मकथा है। इसके आगे आपका चौदह नंबर क्वेश्चन था कि भारत में राष्ट्रीय जलमार्ग टू किस नदी पर विकसित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ब्रह्मपुत्र नदी पर विकसित किया गया है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि भारतीय संविधान का डैश भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य को परिभाषित करता है, तो अनुच्छेद इक्यावन ए में करता है। और मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्य आपके रूस के संविधान से लिया गया है। और मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? तो मौलिक कर्तव्य की संख्या आपका ग्यारह है। देखिए दस मौलिक कर्तव्य को बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। और जो आपका ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य है इसे आपका छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में जोड़ा गया था। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से उस छऊ नृत्य या नर्तकी की पहचान कीजिए जिसे संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। तो देखिए 2021 का सम्मान आपके फरवरी 2023 में दिया गया था। तो यह किसे मिला है? तो यह आपका भुवन कुमार को दिया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में से कौन सी झील खारे पानी की झील है? तो खारे पानी की झील आपका चिल्का झील है। और चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? तो चिल्का झील आपका उड़ीसा राज्य में स्थित है। अगला आपका देखिए क्वेश्चन दिया गया था कि पद्म श्री पुरस्कार विजेता गुरु के कल्याण सुंदरम पिल्लई वह व्यक्ति जो एक प्राचीन परंपरा को जीवित रख रहे हैं को किस क्षेत्र में योगदान के लिए पद्म श्री 2023 में सम्मानित किया गया है? तो देखिए इन्हें आपका पद्म श्री 2023 मिला है। यह आपका किस क्षेत्र में मिला है इनको? तो इनको आपका भरतनाट्यम के क्षेत्र में मिला है। और भरतनाट्यम किस राज्य का लोक नृत्य है? तो भरतनाट्यम आपका तमिलनाडु राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। मोहिनीअट्टम की बात करेगा तो मोहिनीअट्टम का आपका केरल राज्य का है।
कथकली भी आपका केरल राज्य का है। और कुचिपुड़ी की बात करेगा तो कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा भरतनाट्यम। इसके आगे देखिए, अगला आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उन राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सही जोड़ी की पहचान कीजिए जिन्होंने उच्चतम उच्चतम साक्षरता दर दर्ज किया है। तो देखिए राज्य की बात करेगा तो आपका केरल राज्य हो जाएगा और केंद्र शासित प्रदेश की बात करेगा तो लक्षद्वीप आपका हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि निम्नलिखित में से किस भारतीय संगीत को गजल सम्राट कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जगती जगजीत सिंह को कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा डेयरी किसानों के लिए शुरू की गई योजना का नाम क्या है? तो इसका नाम आपका संजीवनी है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि बंगाल की खाड़ी में स्थित विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा किस प्रकार की वनस्पति को दर्शाता है? तो ये आपका मैंग्रोव वन को दर्शाता है। और सुंदरवन के डेल्टा का निर्माण किस नदी के द्वारा होता है? तो देखिए सुंदरवन डेल्टा का निर्माण आपके गंगा नदी और आपके ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा किया जाता है। और जो आपका ये सुंदरवन डेल्टा बनता है ये कहाँ पर बनता है? तो ये आपका बंगाल की खाड़ी में बनता है और गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा बनाया जाता है। इसे हम मैंग्रोव वन के नाम से जानते हैं, यानी कि मैंग्रोव वन वनस्पति है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया था कि डैश की दो परंपराएं हैं, एक संकीर्तन है और दूसरा रास है। यह आपका किस नृत्य से संबंधित है? तो यह आपका मणिपुरी नृत्य से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके आगे देखिए अगला क्वेश्चन है कि डॉक्टर भूपेंद्र कुमार हजारिका ने 2019 में किस क्षेत्र में इन्हें आपका भारत रत्न दिया गया था? तो भारत रत्न इन्हें आपका संगीत के क्षेत्र में दिया गया है। कब दिया गया था? तो 2019 में दिया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि अरब सागर में मुंबई उच्च क्षेत्र खनन के लिए जाना जाता है। तो मुंबई उच्च क्षेत्र आपका खनिज तेल के लिए जाना जाता है। तो देखिए आज हमने आपके जो आपके SSC MTS के एग्जाम में 25 क्वेश्चन पूछे गए थे 2023 में, उसको हमने अच्छे से देखा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, देखिए इसका जीके के पीडीएफ की बात की जाए या आपके इंग्लिश की पीडीएफ की बात की जाए या मैथ का या रीजनिंग का, तीनों आप Telegram ग्रुप से ज्वाइन होकर पूरा पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं। 2023 के जितने भी आपके शिफ्ट में पेपर हुए थे सभी आप पेपर प्राप्त कर सकते हैं Telegram ग्रुप से, वहाँ मैंने अच्छे से डाल दिया है। तो।